इस एपिसोड में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी रेसिपी जिसे आप रायते के रूप में खा सकते हो, चाट के रूप में और स्टार्टस के रूप में भी। तो चलिए शुरू करते हैं थ्री वन रेसिपी, वो भी आलू के साथ। तो नमस्कार, GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक और मेरे चैनल मेरे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर करें। तो सबसे पहले हम यहाँ पर मसाले बना लेते हैं। तो हम यहाँ पर लिया है एक चम्मच साबुत धनिया, उसी के साथ मैंने ली हूँ एक चम्मच काली मिर्च और जीरा, और साथ में ही लिए हैं दस बारह लाल मिर्च और तेज़पत्ता। इसे हम बहुत ही मीडियम आंच पर धीरे धीरे फ्लेवर आने तक कुक करेंगे। जब इसमें अच्छी तरह से फ्लेवर आ जाए, मतलब आपके घर में खुशबू फैलने लगे, तब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के बाद ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेंगे। अगर आपके पास ग्राइंडर नहीं है और आप इसे कूटना चाहते हैं तो आप इसे गर्म-गर्म ही कूटिएगा। यह मसाला बहुत ही काम की है, आपको वीडियो के लास्ट में पता चलेगा। तो फिर हम यहाँ पर एक बाउल लेंगे और उसमें ऐड करेंगे दही। मैंने यहाँ पर एक कप दही यूज किया है और फिर इसे हम ब्लेंड कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ हैंडर ब्लेंडर, वो भी एपेक्स का। मैंने इसे धनतेरस के दिन में शॉपिंग किया था और मैं इसका आज श्री गणेश करने जा रही हूँ। तो मैं इसे दही में डालकर इसे फेंट लूँगी। देखिए ये हाथ का भी एक्सरसाइज कर देगा। तो मैं इसे फेंट लेती हूँ। अब ये फेंट गया। अब हम इसमें ऐड करेंगे आलू। मैं यहाँ पर चार पीस आलू लिए हैं उबले हुए और इसे पतला पतला स्लाइस में कट कर ली हूँ। आप इसे कद्दूकस भी कर कर ऐड कर सकते हैं। फिर हम इसमें और भी इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पर स्लाइस में कट किया हुआ महीन महीन हरा मिर्च, महीन महीन कट किया हुआ प्याज, मैंने यहाँ पर एक प्याज लिया है। फिर हम ऐड करेंगे सूखा मसाला। तो सूखा मसाला में मैंने यहाँ पर ऐड की हूँ लाल मिर्च पाउडर। मैं लाल मिर्च पाउडर कुछ ज़्यादा ऐड कर रही हूँ क्योंकि हमारे घर में झालदार पसंद है। फिर ऐड करूँगी ब्लैक सॉल्ट। फिर हम ऐड कर देंगे बना हुआ मसाला। इसे आप करी में डाल सकते हो, पिज़्ज़ा में डाल सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगता है। फिर साथ ही ऐड कर देंगे चाट मसाला इसी के साथ और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए तैयार हो गया थ्री वन रेसिपी आलू कट्टा की। अब हम इसे सर्व करते हैं। तो सर्व करने के लिए मैं यहाँ पर एक प्लेट ली हूँ और उसमें ऐड कर दूँगी कटोरी में। इसे हम गार्निशिंग भी करेंगे। तो हम इसे गार्निशिंग करेंगे थोड़े से मसाले के साथ और हरी मिर्च के साथ।
तो लीजिए, तैयार है थ्री वन रेसिपी आलू कट्टा की। आप जाइए, आप अपने घर पे बनाइए और हमें COMMENT कर कर बताइए। Video अच्छी लगे तो एक LIKE तो बनता है और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को SABSCRIBE करके ही जाइएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा SHARE कीजिए। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and NAMASKAR.